तो चलिए दोस्तों, बात करने वाले हैं WIPRO लिमिटेड के बारे में। देखिए, WIPRO के ऊपर हमने बहुत सारी वीडियो पब्लिश कर दी हैं। काफ़ी सारे लोगों के मन में बड़े बड़े क्वेश्चन थे WIPRO के अंदर, काफ़ी सारे लोग पैनिक में थे। हमने एक बात आपको कॉमन सी बताई है कि चाहे कुछ भी हो जाए, आप WIPRO के शेयर बिल्कुल भी मत बेचना। अब अगर आप बेच दोगे तो दोस्तों फिर आप पछताओगे, क्योंकि आगे आने वाले दिनों के अंदर इस कंपनी में इतनी पोटेंशियल है, इतनी कैपेसिटी है कि ये प्राइस रिकवर कर सकता है। आपको यहाँ पे समय देना ही होगा। अब देखिए, हम जो टाइम इस कंपनी के अंदर दे रहे हैं और बेवजह हम जो इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बने, वो किस तरीके से, मतलब एक ऐसी उपाधि थी जो हम बिल्कुल भी नहीं चाहते थे, लेकिन इस कंपनी ने वो हम लोगों को दे दी। वो कैसे? देखिए, इस कंपनी के हमने शेयर्स खरीदे और ये कंपनी लगातार दौड़ रही थी। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, 2020 में स्टॉक हुआ करता था दो सौ रुपये का। उसके बाद में काफ़ी सारे लोगों ने बड़ा फ़ायदा इस कंपनी से उठाया। लगातार इस शेयर के अंदर आपको तेज़ी देखने को मिली। तो उस वक्त तो बहुत ही अच्छा लग रहा था और हम ऊपर के लेवल पर, ऊपर के लेवल पर भी इस कंपनी के अंदर बराबर खरीदारी कर रहे थे। सात सौ रुपये स्टॉक पहुंच गया था। अब जैसे ही स्टॉक ऊपर के लेवल से गिरा है तो काफ़ी सारे लोग ऊपर के लेवल पर ट्रैप हो गए इस कंपनी के अंदर। तो अब वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इस कंपनी के बन चुके हैं, जो कि वो नहीं बनना चाह रहे थे। हो सकता है कुछ लोगों ने इस कंपनी को दो सौ रुपये पर ख़रीदा होगा, उसके बाद में दो सौ दस रुपये पर निकाल दिया होगा, फिर उन्होंने दो सौ पचास रुपये पर ख़रीदा होगा, फिर उन्होंने दो सौ सत्तर रुपये पर इस शेयर को निकाल दिया होगा। हो सकता है कुछ लोगों ने छः सौ पचास रुपये पर ख़रीदा होगा और इस शेयर को सात सौ रुपये पर निकाल दिया होगा। तो उस वक्त वे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर नहीं थे, लेकिन हाँ, अब वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इस कंपनी के अंदर बन चुके हैं। और दोस्तों, हम लोगों को, जो लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनना नहीं चाहते हैं, तो हमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनना भी नहीं है। मतलब अगर आप ये सोच रहे हैं कि मुझे तो स्विंग ट्रेड करके पैसा कमाना है, तो कमाइए ना, तो फिर उसके हिसाब से काम कीजिएगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर क्या होता है? लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर वो इन्वेस्टर होता है जो किसी भी शेयर के अंदर उसे दूर जाता हुआ भी देखता है और जब वो गिरता है ना तो उसे गिरता हुआ भी देखता है। तो अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं तो फिर आप WIPRO कंपनी से बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे, क्योंकि WIPRO कंपनी का शेयर जब गिर रहा है तो आपको ये ज़रूर पता होगा, कोई भी निवेशक किसी भी कंपनी के अंदर जब खरीदारी करता है तो वो यूं ही खरीदारी नहीं कर लेता है। उस कंपनी के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं एनालिसिस करने के लिए कि आगे क्या वाकई में इस कंपनी के अंदर उतनी पोटेंशियल होगी कि ये शेयर रिकवर करेगा और शानदार रिटर्न यहाँ पे कमा कर देगा। इसलिए दोस्तों मैं आपको बा-, बार-बार बताता हूँ कि कंपनियों के फंडामेंटल तो हम लोग चेक कर लेते हैं, लेकिन जो साइकोलॉजिकल थ्योरी होती है उस चीज़ को कौन समझेगा? उस चीज़ को हम समझने के लिए तैयार नहीं है। आए बाजार में, खुला मार्केट नौ पंद्रह पर हमने शेयर खरीदे WIPRO के कितने हज़ार, हमें मतलब ही नहीं है कि शेयर ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। हो सकता है कि एक दिन, दो दिन, दस दिन, बीस दिन, पचास दिन, छः महीना, साल भर आप WIPRO से तगड़े पैसे कमा लें, अच्छी खासी क्वांटिटी बाई करके। लेकिन जब ट्रैप हो गए ना, जैसे कि अब की बार ट्रैप हुआ, तो फिर इस तरीके से ट्रैप हो गए। फिर क्या होगा, फिर आप जो जल्दी से मुनाफा कमाते थे ना, फिर क्या होगा कि स्टॉक नीचे पचास रुपये गिरेगा, सौ रुपये गिरेगा, आप लॉस से ही बेचोगे। और बेचते हैं ऐसे काफ़ी सारे लोग। तो देखिए ये सारी चीज़ें हमारे सामने नहीं आनी चाहिए। बाज़ार के अंदर बहुत सारी दमदार कंपनी हैं, मल्टीपल कंपनी आपको देखने को मिलती है, उन मल्टीपल कंपनियों को सेलेक्ट कीजिएगा, अपने पोर्टफोलियो के अंदर शामिल कीजिएगा। कुछ एक कंपनी गिर रही है तो गिरने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तीन सौ चौरानवे का शेयर है, आगे आने वाले दिनों के अंदर बड़ी पोटेंशियल आपको इस कंपनी के शेयर प्राइस में देखने को मिल सकती है। नतीजे डिक्लेयर होने वाले हैं क्वार्टर थर्ड के। अभी देखिए यहाँ पर आपको TCS कंपनी के नतीजे देखने को मिले, ऑलमोस्ट फ्लैट, फ्लैट ही कहूँगा। इसके अलावा आप INFOSYS कंपनी के नतीजे देखिएगा तो INFOSYS कंपनी के नतीजे कैसे देखने को मिल रहे हैं, ऑलमोस्ट फ्लैट। देखिए कोई इतना कुछ ऐसा बड़ा नहीं हुआ है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि बहुत ज़्यादा तेज़ी हुई है मुनाफे के अंदर, मार्जिन भी आपको गिरते हुए दिखाई दिए, हाँ देखिए कंपनी मजबूत है लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से। अब ये सारी चीज़ें फ्लैट क्यों दिखाई दे रही हैं, तो देखिए उसका असर पड़ा है कहाँ से, यूरोप के अंदर अच्छा खासा अर्निंग ये कंपनी करती है, वहाँ से दिक्कतें हैं, यूएस के अंदर दिक्कतें चल रही हैं, तो थोड़ी बहुत अर्निंग के अंदर आपको यहाँ पे कमी देखने को मिल रही है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप इस इन कंपनियों को इग्नोर करें, इन कंपनियों के अंदर खरीदारी नहीं कर सकते हैं। तो देखिए लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन कंपनियों के अंदर बराबर क्या चीज़ करनी है, S I P. S I P एक ऐसा मूल मंत्र है जो किसी मजबूत कंपनी के अंदर पैसा कमाने में बड़ी मदद करता है। एस I P एक ऐसा मूल मंत्र है जो किसी बढ़ते हुए शेयर्स के अंदर पैसा कमाने में बड़ी मदद करता है। WIPRO लिमिटेड कोई आज की कंपनी नहीं है, दो चार साल पुरानी कंपनी नहीं है, बहुत ही पुरानी कंपनी है। और अगर आप इस कंपनी को देखेंगे तो जब ये ऑनलाइन हुई थी तो 1999 से लेकर अब तक लगातार इस कंपनी के शेयर के अंदर आपको तेज़ी ही देखने को मिली है। अब कुछ ज़्यादा तेज़ी हो गई थी जिसकी वजह से इस कंपनी का भाव थोड़ा नीचे आया है। बाकी अगर देखा जाए तो दोस्तों अभी भी ये स्टॉक एक रेंज में ही है, मतलब ज़्यादा गिरावट इस कंपनी के अंदर हम उम्मीद नहीं करके चलेंगे। अगर इन फ्यूचर कोई दिक्कतें या फिर कोई परेशानी आती है तो मुझे नहीं लगता कि ये स्टॉक तीन सौ रुपये से नीचे जाता हुआ दिखाई दे। अभी देखिए ये कंपनी अपने क्वार्टर थर्ड के नंबर डिक्लेयर करने वाली है। देखिए सभी की नज़रें हैं इस कंपनी के नतीजों के ऊपर, और यहाँ पर दोस्तों कमाल की बात यह है कि रेवेन्यू के अंदर आपको जंप देखने को मिल सकती है चौदह परसेंट की ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। लेकिन जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि इस कंपनी का भी रेवेन्यू प्रॉफिट जो है आपको फ्लैट दिखाई दे सकता है। INFOSYS कंपनी चाहे आप एच सी एल उठाकर देखिएगा, चाहे आप TCS कंपनी को उठाकर देखिएगा, लेकिन इन सारी कंपनियों में आप क्वार्टर थर्ड की अपेक्षा अगर आप क्वार्टर फोर को क्वार्टर फोर को देखेंगे ना तो वहाँ से एक चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आएगी। क्योंकि देखिए अभी सारी कंपनियों के अंदर जो क्वार्टर टू में आपको एक्शन देखने को मिला था शानदार था, क्वार्टर थर्ड में गिरावट हुई, हो सकता है कोई क्वार्टर फोर में आपको और भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिले। देखिए काफ़ी सारे एनालिस्ट तो ये भी मानकर चल रहे थे कि क्वार्टर थर्ड की अपेक्षा क्वार्टर फोर ज़्यादा डराने वाला यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि अभी देखिए जो यूएस के अंदर हुआ और यूरोप के अंदर आपको देखने को मिला है उसका असर एकदम नहीं होता है, तो वो सारी चीज़ें अर्निंग्स आपको वहाँ पर भी जो अगला क्वार्टर होगा वहाँ तक तब तक देखने को मिलेंगी। तो उसके लिए मैं आपसे बार-बार ये सारी चीज़ें बताता रहता हूँ कि किसी भी कंपनी के अंदर खरीदारी करना चाहते हैं तो कम से कम दस बार सोचिए, खरीदना या न खरीदना वो एक अलग बात है। दस बार ये सोचिएगा कि अगर ये शेयर गिर गया तो क्या होगा? क्या शेयर खरीदने के लिए पैसे हैं या नहीं है? आज की डेट में बजाज फिनसर्व का शेयर लगातार गिर रहा है। हम बराबर आपको एक ही चीज़ बता रहे थे, या तो इतने शेयर कर लो कि बाज़ार के अंदर डर लगे ही ना, और अगर नहीं कर सकते तो बाज़ार से डरना पड़ेगा। बाज़ार डरा के रखेगा और फांस के रखेगा एक ऐसे लेवल पर आपको पैसे कमाने जल्दी से नहीं देगा। देखिए, मजबूत कंपनियों का एक इतिहास रहा है। एक समय ऐसा आता है कि चाहे वो बजाज फिनसर्व कंपनी क्यों ना हो, चाहे वो WIPRO कंपनी क्यों ना हो, एक समय अंतराल पर उन कंपनियों के अंदर आपको रिवर्सल देखने को मिलता ही है। और जब कोई शेयर बढ़ता है ना तो वो ज़्यादा समय नहीं लेता है, उसके अंदर अचानक से तेज़ी आती है। देखिए, अभी लेटेस्ट आप एक एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ, जिंदल स्टील का शेयर, आप उसका कर्व देखना किस तरीके से मूवमेंट था, उसके बाद स्टॉक के अंदर गिरावट आपको देखने को मिली और फिर स्टॉक बढ़ा, कितनी तूफानी तेजी आपको उस कंपनी के अंदर देखने को मिली। तो ये सारी चीज़ें बाजार के अंदर चलती रहेंगी, गिरावट और बढ़त स्टॉक मार्केट का नियम है। इसलिए अगेन कहना चाहूँगा कि क्वार्टर फोर पर अब नज़र बनाकर चलनी है। इसके अलावा दोस्तों अगर बात की जाए वॉल्यूम की, तो आज के दिन का जो वॉल्यूम था इक्यावन लाख का था, अच्छा वॉल्यूम था। अगर आप कल का वॉल्यूम देखें, कल भी इक्यावन लाख का वॉल्यूम था, बिल्कुल फ्लैट। अगर आप होल्डिंग क्वांटिटी देखेंगे तो 21 लाख की आपको देखने को मिली थी कल के दिन। इसके अलावा अगर आप एक वीक का एवरेज देखें, 45 लाख, 20 लाख का माल होल्ड किया, 48 लाख का टोटल वॉल्यूम, 23 लाख का माल होल्ड एक महीने के एवरेज में। देखिए, अभी कल के लिए जो संकेत हैं, अगर आप इस कंपनी को देखेंगे तो वो बिल्कुल फ्लैट ही हैं। यहाँ पे अगर आप इंटरनेशनल मार्केट को देखेंगे तो उनके अंदर आपको कुछ तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से हो सकता है कि भारतीय बाजार कल ऊपर ओपन होते हुए नजर आए। लेकिन प्रेशर वाला माहौल आपको टोटल मार्केट में आज भी देखने को मिला था, कल भी देखने को मिल सकता है। और वैसे भी दोस्तों आपको पता ही है कि फ्राइडे के दिन होता क्या है, फ्राइडे यानी कि हफ्ते का आखिरी कारोबारी सत्र, तो इस दिन एक बड़ा गेम खेला जाता है। अमूमन आपने बाजार को एक ठहराव में ही देखा होगा, काफ़ी सारे लोग जो है प्रॉफिट बुक यहाँ पे करके जाते हैं, क्योंकि दो दिनों की अमूमन यहाँ पे छुट्टी देखने को मिलती है। अब अगर सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है तो काफ़ी सारे लोग लॉन्ग टर्म के हिसाब से माल भी छोड़ देते हैं, और अगर उनको ये लग रहा हो कि पता नहीं है कि किस तरीके से इंटरनेशनल मार्केट के अंदर कुछ पॉजिटिव खबर निकल कर आएगी या नेगेटिव खबर निकल कर आएगी, तो जो भी कुछ है अब हम मंडे के कारोबारी सत्र के अंदर अपने शेयर को देखेंगे। तो इस सोच के साथ में भी काफ़ी सारे लोग यहाँ पे काम करते हैं। इसके अलावा क्वार्टर टू के अंदर भी अगर आप स्थिति देखेंगे तो कुछ खास परफॉर्मेंस आपको कंपनी के अंदर नहीं देखने को मिली थी, क्योंकि अगर आप सेल्स देखेंगे तो 22,540 करोड़ की सेल्स थी, इक्कीस हज़ार पाँच सौ उनतीस करोड़ की आपको पहले देखने को मिली थी, केवल 1000 करोड़ लगभग सेल्स आपको बढ़ती हुई दिखाई दी थी, जबकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कुछ अच्छा रुझान था। यहाँ पर अगर आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पर गिरता हुआ दिखाई दिया था और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट के अंदर बढ़ा देखने को मिली थी। अब ये देखने वाली बात है कि किस तरीके के नतीजे निकल कर आते हैं। मुनाफा अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर गिरा था, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर हल्का मुनाफे के अंदर चेंज आपको देखने को मिला था, earning per share quarter on quarter basis पर बढ़ा था, जबकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर गिरावट देखने को मिली थी। इसके अलावा अगर आप इस कंपनी को साल दर साल में होल्ड करना पसंद करते हैं तो दोस्तों 2022 के अंदर बड़ा गेम देखिए 79,000 करोड़ की सेल्स। अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से सेल्स देखेंगे तो आपको बढ़ते हुए क्रम में ही देखने को मिलेगी, जो कि एक मजबूत कंपनियों के अंदर एक अच्छी पहचान है।
इसके अलावा अगर आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है, अच्छी बात है। अगर आप मुनाफा देखेंगे तो मुनाफा भी आपको लॉन्ग टर्म के हिसाब से बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। कंपनी को लॉन्ग टर्म के हिसाब से होल्ड करने में, पोर्टफोलियो को पोर्टफोलियो के अंदर शामिल करने में कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इस कंपनी के अंदर कितने सारे बेनिफिट हम लोग को देखने को मिलते हैं। बोनस शेयर्स ये कंपनी देती है, डिविडेंड ये कंपनी हम लोगों को प्रोवाइड कराती है, अच्छे रिटर्न इस कंपनी के अंदर हम लोगों को देखने को मिलते हैं। अब अगर किसी शेयर के अंदर गिरावट हो गई है, मुनाफा वसूली हो गई है, तो मतलब उस कंपनी को हम ख़राब कैसे कह सकते हैं? आप उस कंपनी का रिजल्ट्स देखिएगा लॉन्ग टर्म के हिसाब से, 20 सालों 30 सालों का इतिहास कैसा रहा है, तो तब तो किसी भी निवेशक ने इस कंपनी को ख़राब नहीं कहा। तो आज गिरते हुए प्राइस को देखकर हम लोग इस कंपनी को ख़राब कह रहे हैं। ये कंपनी हमसे सिर्फ एक ही चीज़ मांग रही है, अगर आपके पास में देने के लिए है, वो है टाइम। बाकी देखिए पैसा देने में इस कंपनी ने कभी भी कोई कमी नहीं की है, बस लेने वाला चाहिए। इसके अलावा अगर आप इस कंपनी की बैलेंस शीट देखेंगे तो अभी लेटेस्ट सितंबर 2022 तक एक हज़ार सत्तानवे करोड़ का शेयर कैपिटल लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ये वैल्यू बढ़ी है। रिजर्व्स की बात करते हैं तो बढ़ते हुए क्रम में देखने को मिलेगा। बोरोइंग की बात की जाए तो बढ़ रही है। इसके अलावा टोटल एसेट इस कंपनी के लगातार बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे अगर निवेशकों का रुझान देखें तो प्रमोटर्स की अच्छी होल्डिंग है बहत्तर दशमलव नौ छः परसेंट की। एफ I S की holding quarter on quarter basis पर कुछ कम हुई है। डी I S की होल्डिंग बढ़ रही है। रिटेल निवेशक क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर माल बेच रहे हैं और जो अदर्स हैं यानी कि म्यूचुअल फंड्स वगैरह क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर बिकवाली करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो बेहतरीन कंपनी है, बराबर एस I P इस कंपनी के अंदर की जा सकती है। नज़रिया बनाकर चलिएगा दो साल का, अच्छे और मजबूत रिटर्न आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ में बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। साथ ही कहना चाहूँगा स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ लगातार टेलीग्राम चैनल पर भी पब्लिश हो रही है, इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। Thank you so much for watching.